हेलो दोस्तों, DC machines के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का ये आज हमारा पार्ट सिक्स है। तो चलिए आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। At 220 volt separately excited DC generator is run at full speed without any excitation. The open circuit voltage will be. अब आप यहाँ पे देखिए विदाउट एनी एक्साइटेशन, इसका मतलब है कि जो फील्ड करंट है फील्ड वाइंडिंग से वो जीरो होगा। जब फील्ड करंट जीरो है यानी कि फील्ड फ्लक्स जो होगा हमारा वो भी क्या होगा, जीरो। अब जब फील्ड फ्लक्स ही जीरो है तो इंड्यूस्ड ईएमएफ भी हमारा क्या होगा, नियरली जीरो होगा। अब नियरली जीरो मैंने इसलिए बोला है क्योंकि कुछ तो रेसिडुअल वोल्टेज होगा। हमारा फील्ड फ्लक्स तो जीरो हो गया, लेकिन पहले से क्या होगा, हमारा कुछ रेसिडुअल फ्लक्स प्रेजेंट होगा। उस रेसिडुअल फ्लक्स के कारण क्या होगा, कुछ ना कुछ ईएमएफ इंड्यूस होगा। तो इसलिए जब हमारा कोई भी एक्साइटेशन नहीं है तो उस कंडीशन में जब हम ओपन सर्किट वोल्टेज देखेंगे तो वो आएगा हमारा लगभग two to five percent of rated voltage. ये होता है हमारा दो से पाँच परसेंट रेटेड वोल्टेज का। अब यहाँ पे हमको रेटेड वोल्टेज 220 वोल्ट दिया हुआ है, तो आप देखिए जो इसका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अबाउट टू वोल्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In a separately excited generator supplying rated load the armature reaction, options दे रखे हैं is always present, is always absent, may be sometimes present, none of the above. यहाँ पे देखिए, सबसे पहले आप इस इमेज को देखिए, यहाँ पे इसको मैं जूम कर लेता हूँ थोड़ा। जब हमारा आर्मेचर करंट जीरो है यानी कि जब कोई भी लोड कनेक्टेड नहीं है तो आर्मेचर से कोई करंट फ्लो नहीं होगा। जब आर्मेचर से कोई करंट फ्लो नहीं होगा तो क्या होगा, हमारा आर्मेचर फ्लक्स भी क्या होगा, जीरो होगा। तो जब लोड कनेक्टेड नहीं है उस कंडीशन में हमारे पास एक ही फ्लक्स प्रेजेंट होगा मशीन में, जो कि फील्ड फ्लक्स है। और उस कंडीशन में क्या होगा, हमारा जी एन ए और एम एन ए भी एक साथ कोइंसाइड करेगा। अब जब मैं लोड कनेक्ट कर दूंगा यानी कि रेटेड कंडीशन की बात करूंगा, जब रेटेड आर्मेचर करंट फ्लो होगा आर्मेचर वाइंडिंग से तो उसमें क्या होगा, एक आर्मेचर फ्लक्स डेवलप होगा। जो फ्लक्स होगा वो 90 डिग्री पे एक्ट करेगा हमारे फील्ड फ्लक्स से। आप देखें यहाँ पे ऐसे हमारा फील्ड फ्लक्स था, 90 डिग्री पे ऐसे एक्ट कर रहा है हमारा आर्मेचर फ्लक्स। तो इसके कारण क्या होगा, हमारा जो फील्ड है, मेन फील्ड जो था हमारा फील्ड फ्लक्स, वो क्या हो जाएगा, डिस्टोर्ट हो जाएगा। उसके कारण कुछ ऐसा हो जाएगा ये बाद में। तो जो हमारा इफेक्ट पड़ रहा है आर्मेचर फ्लक्स का मेन फील्ड फ्लक्स पे, उसी को कहते हैं हम आर्मेचर रिएक्शन। अभी हमसे क्वेश्चन में पूछा कि जब लोड कंडीशन रहेगी, लोडेड कंडीशन होगी, तो उस टाइम पे आर्मेचर रिएक्शन प्रेजेंट होगी या नहीं होगी, या हो भी सकती है या नहीं भी हो सकती है। तो देखिए अभी हमने देख लिया है कि जब जब लोड कनेक्ट होगा हमारे तो आर्मेचर रिएक्शन होगा ही होगा, और जब लोड कनेक्ट नहीं होगा तो आर्मेचर रिएक्शन नहीं होगा। तो इसलिए ऑप्शन ए इसमें हमेशा करेक्ट हो जाएगा, is always present.
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। If residual magnetism is present in a DC generator the induced EMF at zero speed will be. यहाँ पे हमको दिया हुआ है, देखो रेसिडुअल मैग्नेटिज्म है और स्पीड क्या है हमारी जीरो दे रखी है। अब जब स्पीड जीरो है तो सबसे पहले रिलेशन को देखिए, E G is equals to K N phi. अब यहाँ पे एन हमारी स्पीड है, जब स्पीड जीरो दे रखी है हमारी तो इंड्यूस्ड ई एम एफ होगा वो भी हमारा क्या होगा, जीरो। तो ऑप्शन ए इसमें करेक्ट हो जाएगा। उसके अलावा आप इसको दूसरे तरीके से भी समझ सकते हो। आप देखिए ई एम एफ इंड्यूस्ड होने के लिए क्या कंडीशन होती है, अगर फील्ड फ्लक्स है आपका तो उसमें आर्मेचर जो कंडक्टर है वो क्या होना चाहिए, रोटेट होना चाहिए। जब स्पीड जीरो है तो हमारा आर्मेचर कंडक्टर रोटेट ही नहीं हो रहा है, यानी कि फील्ड भी स्टेशनरी और आर्मेचर कंडक्टर भी स्टेशनरी, कोई भी रिलेटिव मोशन नहीं है दोनों के बीच में। अब जब रिलेटिव मोशन ही नहीं है तो ई एम एफ इंड्यूस भी नहीं होगा, तो ऑप्शन ए हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, armature reaction in a generator results in, options दे रखे हैं demagnetization of leading pole tip and magnetization of trailing pole tip. ऐसे ही बी में दे रखा है demagnetization of trailing pole tip and magnetization of leading pole tip. और ये दे रखा है C O D demagnetising and magnetizing of centre of all poles. सबसे पहले इसमें ये दो पॉइंट जो दिए हुए हैं, ट्रेलिंग पोल टिप और लीडिंग पोल टिप, ये क्या चीज़ है इनको समझ लेते हैं। देखिए हमने अभी आर्मेचर रिएक्शन का कॉन्सेप्ट पहले भी देख लिया था। जब हमारा लोड कनेक्टेड नहीं होगा, यानी कि आर्मेचर से करंट जीरो फ्लो हो रहा होगा हमारा, तो उस टाइम पे हमारा ओनली फील्ड फ्लक्स प्रेजेंट होगा और जी एन ए और एम एन ए क्या होंगी, एक साथ कोइंसाइड करेंगी। और जब हमारा लोड कनेक्टेड होगा, यानी कि आर्मेचर से करंट फ्लो हो रहा होगा, तो हमारा आर्मेचर रिएक्शन एक्शन में आएगा, जिसके कारण हमारा मेन फील्ड था वो क्या हो जाता है, डिस्टोर्ट। तो कुछ इस तरीके से वो हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखिए, जो फील्ड फ्लक्स डेंसिटी है वो इस पॉइंट पे ज़्यादा हो गई है और इस पॉइंट पे ज़्यादा हो गई है। अब यहाँ पे जहाँ पे एल पी टी लिखा हुआ है इस पॉइंट पे देखेंगे आप तो फील्ड फ्लक्स आपको क्या दिखेगा, कम दिखेगा। इन रेड लाइंस को देखिए, ये आपको फील्ड फ्लक्स को शो कर रहा है। ऐसे ही यहाँ पे एल पी टी है, यहाँ पे भी फील्ड लाइंस हमारी कम है। तो देखिए अब ये एल पी टी और टी पी टी क्या है। एल पी टी का मतलब है लीडिंग पोल टिप और टी पी टी है यहाँ पे ट्रेलिंग पोल टिप। अब ये कैसे डिसाइड किया, इसके लिए आप देखिए जिस डायरेक्शन में जनरेटर रोटेट करता है, दूसरे फिगर में बताता हूँ। अगर ये नॉर्थ है और ये साउथ है, अगर डायरेक्शन ऑफ रोटेशन जनरेटर की ऐसे है तो जिस डायरेक्शन में जनरेटर रोटेट कर रहा है तो उस डायरेक्शन में जो पहली पोल टिप आएगी वही हमारी कहलाएगी लीडिंग पोल टिप।
और जो प्रीवियस वाली है उसको कहेंगे हम ट्रेलिंग पोल टिप। ऐसे ही नीचे की साइड में देख लेते हैं, यहाँ पे रोटेशन की डायरेक्शन ये होगी, तो इस डायरेक्शन में रोटेट करते हुए पहली टिप ये आ रही है, तो ये कहलाएगी हमारी लीडिंग पोल टिप, और प्रीवियस वाली जो ये है ये कहलाएगी हमारी ट्रेलिंग पोल टिप। इसी तरीके से यहाँ पे इस फिगर में लिखा हुआ है leading pole tip, trailing pole tip, ये इसी तरीके से दिया गया हुआ है। तो अभी हमको क्वेश्चन में दिया हुआ है कि armature reaction in a generator results in, तो आर्मेचर रिएक्शन के कारण क्या इफेक्ट हो रहा है जनरेटर में। तो आप यहाँ पे देखिए, इस पॉइंट पे मैंने बताया फ्लक्स डेंसिटी ज़्यादा हो गई है और इस पॉइंट पे क्या हो गई है, कम। तो यानी कि जो हमारा ट्रेलिंग पोल टिप है उसका तो क्या हो गया मैग्नेटाइजेशन, और लीडिंग पोल टिप है वहाँ पे क्या हो गया डीमैग्नेटाइजेशन। अब डीमैग्नेटाइजेशन का मतलब क्या है कि हमारा यहाँ पे फ्लक्स डेंसिटी रिड्यूस हो गई है। डीमैग्नेटाइजेशन, डी से यहाँ पे क्या है कि रिडक्शन को शो कर रहा है यहाँ पे, तो डीमैग्नेटाइजेशन तो आपका लीडिंग पोल टिप पे हो जाएगा और ट्रेलिंग पोल टिप पे आपका मैग्नेटाइजेशन हो जाएगा। तो ऑप्शन ए इसमें आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। When two DC series generators are running in parallel, an equalizer bar is used. देखो दोस्तों, यहाँ पे जो इक्वलाइजर बार ये यूज किया हुआ है वर्ड, इसका मतलब है कि ये एक कंडक्टर होता है। ये क्या होता है, कंडक्टर, जिसका रेजिस्टेंस क्या होता है, लो। और ये कहाँ पे यूज में लेते हैं, जब डीसी सीरीज जनरेटर्स को हम पैरेलल में रन करवाते हैं उस टाइम पे हम इसको यूज में लेना पड़ता है। क्यों? क्योंकि जब दो जनरेटर सीरीज में पैरेलल में रन करते हैं तो उस कंडीशन में क्या होता है कि एक जनरेटर ओवरलोड हो जाता है और एक अंडरलोड में चल जाता है। तो ऐसा ना हो और जो करंट है उसका इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन हो, इसलिए हम क्या करते हैं, इक्वलाइजर बार का यूज लेते हैं। आप इस इमेज में देखिए थोड़ा, मान लीजिए कि जो ये आई टू करंट है वो इंक्रीज हुआ जब हमारे लोड करंट इंक्रीज हुआ। जब ये आई टू इंक्रीज होगा तो जो फाई एस ई है आपका ये भी इंक्रीज होगा। अब अगर फाई एस ई इंक्रीज होगा तो आपका जनरेटेड ई एम एफ भी इंक्रीज होगा। अब जब ई जी इंक्रीज होगा तो फिर से क्या होगा, हमारा करंट इंक्रीज होगा। तो क्या हो जाएगी, कम्युलेटिव प्रोसेस हो जाएगी। और जो सारा का सारा लोड है उसको क्या करेगा, ये जनरेटर जी टू है वही शेयर करेगा, और I one है उसकी वैल्यू लगभग नियरली जीरो ही हो जाएगी। ये क्या करेगा, बल्कि मोटर की तरह एक्ट करने लग जाएगा। यानी कि हम कह सकते हैं जनरेटर जी टू है जो तो ओवरलोडिंग कंडीशन में चला जाएगा और जी वन अंडरलोड, यानी अंडरलोड मतलब कि ये मोटर की तरह बिहेव करने लग जाएगा। अब ऐसा ना हो तो हम इसके लिए क्या करते हैं, एक इक्वलाइजर बार कनेक्ट कर देते हैं यहाँ पे दोनों के बीच में, जिससे जो सरप्लस करंट जी टू में जो आ रहा था वो क्या करेगा, इधर से डाइवर्ट हो गए जी वन में चला जाएगा। तो दोनों क्या करेंगे, इक्वली शेयर करेंगे लोड को, जहाँ पे I one और आई टू की वैल्यू क्या हो जाएगी, इक्वल हो जाएगी इक्वलाइजर बार कनेक्ट करने के बाद। तो इसमें क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका ये सी देखिए, so that two similar machines will pass approximately equal currents to the load. ये आपका करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following generating machine will offer constant voltage on all loads. यहाँ पे हमसे कांस्टेंट वोल्टेज के बारे में पूछ रहा है कि कौन सी मशीन सारे लोड्स पे कांस्टेंट वोल्टेज प्रोवाइड करवाती है। तो देखिए आप इस फिगर को देखिए, इस ये एक ग्राफ बना हुआ है आपका जनरेटेड ईएमएफ और लोड करंट के बीच में। तो आपका जो फ्लैट या फिर लेवल कंपाउंड जनरेटर जो होता है वो जो कोई भी लोड हो आपका, भले नो लोड कंडीशन हो, भले रेटेड लोड कंडीशन हो या हाफ रेटेड हो, कुछ भी कंडीशन हो, उस पर लगभग क्या करेगा आपको एक कांस्टेंट वोल्टेज हमेशा ऑफर करेगा। बाकी और भी देख सकते हैं आप, अंडर कंपाउंड, कम्युलेटिव, सेपरेटली और शंट, इस तीनों के कैरेक्टरिस्टिक्स ड्रूपिंग है। बाकी आपका एक डिफरेंशियल का कैरेक्टरिस्टिक्स ऐसा होता है, सीरीज का क्या होता है, राइजिंग कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, और ओवर कंपाउंड का आप ये दे सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका level compound generator, option C. Next question देखिए, which of the following generators will be preferred if they are required to be run in parallel. तो पैरेलल में रन करने के लिए क्या करते हैं हम, शंट जनरेटर्स को प्रीफर करते हैं। शंट जनरेटर्स को प्रीफर इसलिए करते हैं क्योंकि इनके जो कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं वो ड्रिपिंग कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं। अभी हमने देखा था कि जब सीरीज जनरेटर को हम पैरेलल में रन करवा रहे थे तो एक जनरेटर क्या हो रहा था, ओवरलोड हो जा रहा था और दूसरा, दूसरा मोटर की तरह बिहेव करने लग गया था। तो उस कंडीशन को रिमूव करने के लिए हमको इक्वलाइजर रिंग का यूज करना पड़ा। अब ऐसा ये सब शंट जनरेटर में ऐसा कुछ नहीं होता है, क्योंकि शंट जनरेटर में क्या होता है, ड्रूपिंग कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं। उसमें क्या हो रहा था, जब करंट इंक्रीज हो रहा था हमारा तो फ्लक्स इंक्रीज हो रहा था और जनरेटर ईएमएफ जो जनरेटेड ईएमएफ था वो भी इंक्रीज हो रहा था, इसके कारण फिर से करंट इंक्रीज हो रहा था। तो ये मैंने बात की है सीरीज जनरेटर की। ये उसमें ऐसा इसलिए हो रहा था क्योंकि उनके जो कैरेक्टरिस्टिक्स थे वो राइजिंग कैरेक्टरिस्टिक्स थे। यहाँ पे जनरेटेड ईएमएफ और लोड करंट के बीच में जो बने हुए थे, यानी कि जैसे जैसे लोड करंट इंक्रीज हो रहा था जनरेटेड ईएमएफ भी इंक्रीज हो रहा था। अब आप यहाँ पे देखिए, जैसे जैसे आपका लोड करंट इंक्रीज हो रहा है, स्टार्टिंग में अगर यहाँ पे आप लोड करंट जीरो है तो आपका जो वोल्टेज है ई नोट है यहाँ पे। जैसे जैसे लोड करंट आपका इंक्रीज होएगा वोल्टेज क्या होगा, डिक्रीज होएगा। यानी कि करंट इंक्रीज होने पे अगर फ्लक्स इंक्रीज होएगा तो आपका जनरेटेड ईएमएफ क्या होगा, यहाँ पे शंट जनरेटर में डिक्रीज होएगा। तो इसलिए हम क्या करते हैं, शंट जनरेटर्स को प्रीफर करते हैं ड्रूपिंग कैरेक्टरिस्टिक्स होने के कारण। ये ओवरलोड कंडीशन में नहीं जाते हैं और इक्वली शेयर करते हैं लोड को। तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A DC generator works on the principle of, ये तो सभी को पता है जनरेटर मोटर किस प्रिंसिपल पे वर्क करते हैं, Faraday's law of electromagnetic induction, option C correct हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, a series generator can self excite only if the load current is zero, only if the load current is not zero, irrespective of the value of load current and none of the above. अब देखिए सीरीज जनरेटर बना लेते हैं पहले। ये सीरीज वाइंडिंग हो गई आपकी, कुछ ऐसा आपका सीरीज जनरेटर होगा। अगर आपका लोड करंट ही जीरो होगा, अगर यहाँ से करंट ही आपका क्या है, सॉरी ये डायरेक्शन ऐसे आएगी, जनरेटर है, अगर ये लोड करंट ही आपका जीरो है तो क्या हो जाएगा आपका, इसमें से कोई करंट फ्लो ही नहीं होगा वाइंडिंग से, तो एक्साइटेशन तो हो नहीं सकता। अगर लोड करंट जीरो नहीं होगा ये, तो ही आपका ये क्या हो सकती है, वाइंडिंग एक्साइट हो सकती है, इसलिए ऑप्शन बी इसमें करेक्ट हो जाएगा, only if the load current is not zero. Next question है, a shunt generator can self excite, options दे रखे हैं, only if the resistance of the field circuit is less than critical value, यानी कि जो आर एफ है फील्ड सर्किट का रेजिस्टेंस वो लेस देन है क्रिटिकल रेजिस्टेंस से। ऑप्शन बी दे रखा है only if the resistance of the field circuit is greater than critical value. इस ऑप्शन में क्या है, जो फील्ड सर्किट का रेजिस्टेंस है वो ग्रेटर देन है क्रिटिकल रेजिस्टेंस से। ऑप्शन सी में कह रहा है irrespective of the value of resistance in the field circuit, यानी कि इंडिपेंडेंट है फील्ड सर्किट के रेजिस्टेंस पे। तो देखिए शंट जनरेटर को सेल्फ एक्साइटेड करने के लिए ये कंडीशन जो होती है हमारी ये ट्रू होती है, जो क्रिटिकल रेजिस्टेंस होता है उससे हमारा फील्ड रेजिस्टेंस कम होना चाहिए। उसके साथ एक और कंडीशन होती है, जो हमारी स्पीड होती है वो क्रिटिकल रेजिस्टेंस से ज़्यादा होनी चाहिए। तो ये दो कंडीशंस आप याद रखना, एक तो फील्ड रेजिस्टेंस जो होता है वो कम होना चाहिए क्रिटिकल रेजिस्टेंस से, और स्पीड हमेशा क्रिटिकल स्पीड से ज़्यादा होनी चाहिए। अब उसके अलावा दोस्तों वोल्टेज बिल्डअप पे बहुत क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ऐसा पूछा जाता है कि वोल्टेज बिल्डअप फेल होने के क्या-क्या कारण है, तो आप इस इमेज में देख लीजिए क्या-क्या कारण है। पहला है कि अगर रेसिडुअल फ्लक्स एब्सेंट होगा तो वोल्टेज बिल्डअप नहीं होगा। दूसरा दे रखा है अगर फील्ड कनेक्शन इज रॉन्ग, तो फील्ड कनेक्शन आप उल्टा कनेक्ट कर दोगे तो क्या हो जाएगा आपका करंट अपोजिट डायरेक्शन से फ्लो होएगा, तो रेसिडुअल फ्लक्स भी अपोजिट डायरेक्शन में आएगा, तो आपका क्या हो जाएगा, कोई भी वोल्टेज बिल्डअप नहीं होगा। तीसरा दे रखा है direction of rotation is wrong, अगर डायरेक्शन जो है आपकी रोटेशन की वो अपोजिट कर दोगे तो भी वोल्टेज बिल्डअप नहीं होगा। एक दे रखा है field resistance is more than critical resistance, ये पॉइंट अभी देख लिया था अपन ने कि फील्ड रेजिस्टेंस कम होना चाहिए। Speed less than critical speed, अभी देखा था हमने कि अगर वोल्टेज बिल्डअप करना है तो स्पीड ज़्यादा होनी चाहिए, अगर कम होगी तो वोल्टेज बिल्डअप नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, The terminal voltage of a series generator is 150 volt when the load current is 5 ampere. अब इसको ग्राफ में लिखते जाते हैं। मान लीजिए यहाँ पे 5 एम्पियर आपका करंट है और इस टाइम पे आपका वोल्टेज है 150 volt. If the load current is increase to 10 ampere, यहाँ पे 5 एम्पियर है, मान लीजिए रेटेड वैल्यू पे हमारा 10 एम्पियर है, तो इस टाइम पे क्या हो जाएगा, कुछ वोल्टेज जो होगा यहाँ पे आ जाएगा। Then the terminal voltage will be, अब यहाँ पे जो हमारा था जनरेटर सीरीज जनरेटर था, और सीरीज जनरेटर के कैरेक्टरिस्टिक्स कुछ इस तरीके से होते हैं, राइजिंग कैरेक्टरिस्टिक्स। तो यहाँ पे क्या होता है, जैसे जैसे हमारा लोड करंट इंक्रीज होगा तो हमारा जनरेटर ईएमएफ भी इंक्रीज होगा। तो पहले 5 एम्पियर पे 150 वोल्ट था, अब 10 एम्पियर कर दिया, यानी कि 150 वोल्ट से ज़्यादा ही आएगा जो भी टर्मिनल वोल्टेज आएगा। तो ऑप्शन सी इसमें करेक्ट हो जाएगा, greater than 150 volt. Next question है, the open circuit voltage of a compound generator is 250 volt at full load the terminal voltage. अब देखिए यहाँ पे जो कंपाउंड जनरेटर होता है तीन तरीके का होता है, एक आपका ओवर कंपाउंड होता है, एक आपका फ्लैट कंपाउंड या लेवल कंपाउंड भी कहते हैं इसको, और एक होता है आपका अंडर कंपाउंड। जो आपका ओवर कंपाउंड है इसको आप देखिए, ओवर कंपाउंड में जो आपका full full load terminal voltage जो होता है वो क्या होता है, ज़्यादा होता है नो लोड टर्मिनल वोल्टेज से। ध्यान दीजिएगा जो फुल लोड वोल्टेज होगा आपका वो नो लोड टर्मिनल वोल्टेज से ज़्यादा होगा। फ्लैट कंपाउंड की कंडीशन में ये दोनों इक्वल हो जाते हैं, और अंडर कंपाउंड में जो आपका फुल लोड टर्मिनल वोल्टेज है वो नो लोड टर्मिनल वोल्टेज से कम होता है। अब यहाँ पे हमसे पूछा है कि open circuit voltage of a compound generator is 250 volt दिया हुआ है हमको। ओपन सर्किट वोल्टेज यानी कि जो नो लोड टर्मिनल वोल्टेज है वो हमको दिया हुआ है 250 वोल्ट। अब बोला है at full load the terminal voltage, तो फुल लोड पे हमसे टर्मिनल वोल्टेज पूछा है। अब इन ऑप्शंस में से हम एक भी करेक्ट नहीं बता सकते सी के अलावा, क्यों? अब देखिए यहाँ पे हमसे ओनली बोला क्वेश्चन में कंपाउंड जनरेटर, ये नहीं बताया कि ये ओवर कंपाउंड है या फ्लैट कंपाउंड है या अंडर कंपाउंड है। तो will be less than two two fifty volt, ये किसके लिए ट्रू होता? ये ओनली अगर अंडर कंपाउंड होता तो उसके लिए ही ट्रू होता। Option B will always be two fifty volt, यहाँ पे will always भी बोला यानी कि इक्वल, तो इक्वल तो ये हमारा फ्लैट के लिए सेटिस्फाई होता, और इसमें सी ऑप्शन में दिया मे बी ग्रेटर और लेस देन 250 वोल्ट, तो ये हमारा क्या कर रहा है, सेटिस्फाई कर रहा है। कंपाउंड जनरेटर दिया हुआ है, अब इसमें हमको कोई ओवर या फ्लैट या अंडर नहीं दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन सी आपका करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The essential condition for parallel operation of two DC generators is that they have, options दे रखे हैं same kilowatt rating, same operation RPM, the same dropping voltage characteristics, same percentage regulation. तो अभी हमने पहले भी देखा था कि जो पैरेलल ऑपरेशन के लिए एसेंशियल कंडीशन है उसके लिए हम शंट जनरेटर यूज करते हैं एक तो, और जो कंडीशन है वो होनी चाहिए कि उनके ड्रॉपिंग कैरेक्टरिस्टिक्स होने चाहिए। तो ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। With a DC generator which of the following regulation is preferred. देखिए जो रेगुलेशन होता है आपका वो जितना ज़्यादा कम होगा उतना ही ज़्यादा आपके लिए अच्छा होगा, मिनिमम होना चाहिए। क्यों? देखिए जो यहाँ पे रेगुलेशन है उसका मतलब क्या है। अब अगर हम स्पीड रेगुलेशन की बात कर रहे हैं, स्पीड रेगुलेशन की बात कर रहे हैं तो जो ये रेगुलेशन होता है no load speed minus full load speed divided by no load speed, यही हमारा रेगुलेशन को डिफाइन करता है। जनरली बात करें आप तो नो लोड स्पीड में से फुल लोड स्पीड को माइनस कर दो, वही रेगुलेशन होता है। तो हम यानी कि हम देखना चाह रहे हैं कि नो लोड स्पीड और फुल लोड स्पीड के बीच में डिफरेंस कितना आ रहा है। यानी कि अगर एग्जांपल लेके चले, नो लोड स्पीड अगर हमारी 1500 आरपीएम है और फुल लोड स्पीड हमारी 1490 आरपीएम है, तो डिफरेंस कितने का आ रहा है यही हम देखना चाह रहे हैं। और हम चाहते हैं कि नो लोड पे और फुल लोड पे क्या हो, स्पीड दोनों बराबर ही रहे। तो ये बराबर कब हो सकती है, जब इसकी वैल्यू क्या आए, मिनिमम आए, यानी कि डिफरेंस मिनिमम आए। तो डिफरेंस मिनिमम आए यानी कि वोल्टेज जो स्पीड रेगुलेशन है आपका वो मिनिमम होना चाहिए। अब इन जो चार ऑप्शन दिया हुआ है इनमें मिनिमम देखिए कौन सा है, ऑप्शन डी 1% रेगुलेशन, यही मिनिमम है, तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। हम हमेशा मिनिमम रेगुलेशन को प्रीफर करेंगे, भले ही वोल्टेज रेगुलेशन की बात हो भले ही स्पीड रेगुलेशन की बात हो, हमेशा मिनिमम रेगुलेशन को प्रीफर करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In a DC generator the critical resistance can be increased by increasing its field resistance, decreasing its field resistance, increasing its speed, decreasing its speed. देखिए दोस्तों ये एक मैग्नेटाइजेशन कर्व बना हुआ है आपका, यहाँ पे ये फील्ड रेजिस्टेंस की लाइन है, ये वाली जो लाइन है। बाकी आप देखिए इसमें अगर ये पॉइंट सी पे आप देखिए, इस पॉइंट सी को अगर मैं एन सी क्रिटिकल स्पीड मान लेता हूँ 900 आरपीएम। अब जैसे जैसे मैं क्या करूँगा स्पीड को इंक्रीज करूँगा, 1000 आरपीएम, 1200 आरपीएम, 1500 आरपीएम, ऐसे ऐसे क्या होगा, ये फील्ड सर्किट की रेजिस्टेंस की लाइन थी, तो जैसे जैसे स्पीड इंक्रीज हो रही है ये पॉइंट क्या होता है ऊपर शिफ्ट होता जा रहा है, यानी कि हमारा जो रेजिस्टेंस है वो भी क्या होता जा रहा है, इंक्रीज होता जा रहा है। तो हम इससे कह सकते हैं कि जो हमारा क्रिटिकल रेजिस्टेंस होता है वो प्रोपोर्शनल होता है स्पीड के।
तब हमसे क्वेश्चन में पूछा था कि आप डीसी जनरेटर में क्रिटिकल रेजिस्टेंस को कैसे इंक्रीज कर सकते हो, तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा इसमें, इंक्रीजिंग इट्स फील्ड रेजिस्टेंस। अगर फील्ड रेजिस्टेंस इंक्रीज हो जाएगा आपका, सॉरी ऑप्शन सी करेक्ट होएगा आपका, इंक्रीजिंग इट्स स्पीड। अगर स्पीड इंक्रीज होगी तो ये आपका क्रिटिकल रेजिस्टेंस इंक्रीज होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The number of armature parallel paths in a two pole DC generator having duplex lap winding is. देखिए दोस्तों, लैप वाइंडिंग में जो पैरेलल पाथ्स होते हैं वो पोल्स के इक्वल होते हैं, ए बराबर पी होता है इसमें। इसको याद रखने का तरीका ये था कि लैप में ए और पी आता है, इसलिए ए बराबर पी। अब यहाँ पे हमको बोला है डुप्लेक्स लैप वाइंडिंग। डुप्लेक्स में क्या हो जाएगा, जो पैरेलल पाथ होंगे वो टू टाइम्स हो जाएंगे पोल्स के। तो यहाँ पे हमको दिया हुआ है टू पोल मशीन है, तब पैरेलल पाथ आपको बताना है, तो टू इंटू टू, तो टोटल पैरेलल पाथ कितने हो जाएंगे आपके, फोर। तो आंसर बी करेक्ट हो जाएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The series field of a short shunt DC generator is excited by. सबसे पहले हम शॉर्ट शंट डीसी जनरेटर बना लेते हैं। ये शॉर्ट शंट डीसी जनरेटर हम बना रहे हैं। शॉर्ट शंट में क्या होता है, जो फील्ड सर्किट होता है वो यहाँ से टैप किया जाता है, और अगर ये लॉन्ग शंट होता है तो इसी की जगह ये यहाँ से टैप करते हैं हम इसको। यहाँ से आपका आर्मेचर करंट फ्लो होगा, यहाँ पे आपका फील्ड करंट होगा, और यहाँ पे क्या होगा आपका लोड करंट। ये आपका फाई एस ई हो गया सीरीज फील्ड, और ये आपका फाई एस एच हो गया शंट फील्ड। अब आप देखिए क्वेश्चन में हमसे बोला है जो सीरीज फील्ड है शॉर्ट शंट डीसी जनरेटर की वो किस करंट के द्वारा एक्साइटेड होती है। ऑप्शन ए दे रखा है एक्सटर्नल करंट, बी दे रखा है आर्मेचर करंट, सी में शंट करंट, डी में लोड करंट। तो ऑप्शन डी इसमें करेक्ट हो जाएगा लोड करंट। देखिए इस जो सीरीज फील्ड है इससे क्या हो रहा है, हमारा लोड करंट ही फ्लो हो रहा है, तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। As a result of armature reaction the reduction in the total mutual air gap flux in a DC generator is approximately. दोस्तों अभी हमने देखा था कि आर्मेचर रिएक्शन के कारण क्या हो रहा था, हमारा जो फील्ड फ्लक्स था वो डिस्टोर्ट हो रहा था, और डिस्टोर्ट होने के कारण दो इफेक्ट हो रहे थे, एक तो क्रॉस मैग्नेटाइजेशन और दूसरा होता है हमारा डीमैग्नेटाइजेशन। तो डीमैग्नेटाइजेशन का मतलब है यहाँ पे रिडक्शन हो रहा है उसमें फ्लक्स में, और क्रॉस का मतलब है डिस्टोर्शन। तो हमसे यही पूछा है कि कितना रिडक्शन होता है आर्मेचर रिएक्शन के कारण। तो दोस्तों जो आर्मेचर रिएक्शन होता है उसके कारण हमारा लगभग फाइव परसेंट जो फ्लक्स होता है वो रिड्यूस हो जाता है, तो ऑप्शन डी इसमें करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, shunt generators are most suited for stable parallel operation because of their, तो ये अभी हम पहले भी कर चुक कर चुके हैं। स्टेबल पैरेलल ऑपरेशन के लिए हमको ड्रॉपिंग कैरेक्टरिस्टिक्स वाला जनरेटर चाहिए, तो वो किसके होते हैं, शंट जनरेटर के होते हैं। तो ऑप्शन सी इसमें करेक्ट हो जाएगा। ड्रॉपिंग वोल्टेज कैरेक्टरिस्टिक्स के कारण ये ज़्यादा प्रीफर करते हैं शंट जनरेटर को हम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The main factor which leads to unstable parallel operation of flat and over compound generator is, क्योंकि उनके क्या होते हैं, राइजिंग वोल्टेज कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, इसलिए इनको हम प्रीफर नहीं करते हैं। तो राइजिंग वोल्टेज कैरेक्टरिस्टिक्स में क्या होता है हमारा, जैसे जैसे लोड करंट इंक्रीज होएगा हमारा, वैसे वैसे ईएमएफ इंक्रीज होएगा। अब जब ईएमएफ इंक्रीज होएगा तो फिर से करंट इंक्रीज होएगा, तो एक कम्युलेटिव प्रोसेस हो जाती है और अनस्टेबल हो जाता है, इसलिए इसको हम यूज नहीं करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है। If a self excited DC generator after being installed fails to build up on its first trial run, the first thing to do is to, options दे रखे हैं, reverse the field connections, increase the field resistance, increase the speed of prime mover, check armature insulation resistance. तो दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर आपको क्या करना है, कमेंट बॉक्स में देना है। और बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आया तो दोस्तों प्लीज़ लाइक करें और शेयर करें, सब्सक्राइब ज़रूर कर दें दोस्तों अगर पसंद आया तो। थैंक यू दोस्तों।